नमस्कार दोस्तों, मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAYFANTASY में आपका स्वागत है। ठीक है, जो कि नाम चेंज हो गया यार, अनडिफिटेड को मैंने कर दिया SUJAYFANTASY। अब हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं इस मैच के बारे में। कौन से मैच? वोमेन सुपर स्मैश। ये मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए ये जैकपॉट मैच है। ठीक है, फिर से बोल दे रहा हूँ, जैकपॉट मैच है ये। क्यों है, वीडियो में देखोगे समझोगे तो फिर आपको समझ में आ जाएगा कि क्यों ये आपके लिए इंपॉर्टेंट मैच है। ठीक है, because यहाँ पर मैंने हर प्लेयर का आपको स्टैट्स दिखाऊंगा, समझाऊंगा, और एक जो बड़ी प्लेयर हैं वो खेलने वाली हैं इस मैच को, और वो खेलेंगी अपने टीम के कैप्टन भी रहने वाली हैं। ठीक है, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, अपना देखो बहुत सारे फैंटेसी वाले हैं ना यार, स्टैट्स के बेसिस पे आपको बहुत कुछ समझा सकते हैं, बट अपन जो टीम बनाते हैं ना वो अलग माइंडसेट से बनाते हैं। ठीक है, तो यहाँ से मैं आपको समझाऊंगा कि क्यों ये मैच आपके लिए जैकपॉट है, कब ये मैच जैकपॉट बन सकता है, कितना इन्वेस्टमेंट करना है, कौन से मेंबर वाले कॉन्टेस्ट खेलना है, और एक छोटा सा गिव अवे भी है इस वीडियो में। तो वीडियो को देखोगे तो ही आपको फिर कुछ फ़ायदा होने वाला है। वैसे अगर आप आधा देख करके जाओगे फिर कोई फ़ायदा नहीं है। और हाँ, एक प्लेयर मैं इस वीडियो में ही डिस्कस करने वाला हूँ आपके साथ। ठीक है, दस प्लेयर का ही टीम मैं आपको telegram पे दूंगा, एक प्लेयर मेरे इस वीडियो में ही रहने वाली है। तो वीडियो के बीच में कभी बता दूं, लास्ट में बता दूं, या फिर, अ, स्टार्टिंग में ही बता दूं, तो थोड़ा फोकस करके चलना। ठीक है, पहले भी डिस्कस कर लेते हैं वोमेन सुपर स्मैश का ही वीडियो मैं अभी डाल दूंगा, कुछ देर में आपको मेन सुपर स्मैश का ही मिल जाएगा। बड़ौदा टी ट्वेंटी चैलेंज है, ये भी हम लोग फॉलो करके चलने वाले हैं, इसका ही वीडियो मैं आपको थोड़ी देर में अपलोड करता हुआ दिख जाऊंगा। इसका सारा लीग हम लोग फॉलो करके चल रहे हैं, बिग बैश लीग वगैरह हम लोग फॉलो नहीं करते हैं, because जिसमें जितने के चांसेस ज़्यादा होते हैं ना दोस्तों, वो हम लोग फॉलो करते हैं और अपना अलग माइंडसेट से बनाते हैं टीम। ठीक है, शारजा वगैरह है, कल श्रीलंका जिम्बाब्वे ओडीडी का मैच है। आ, इस सब में आपको कोई कंप्रोमाइज़ करना ही नहीं है यार, इस सब सारे प्लेयर को लेकर के चलना है, क्या बनाना है टीम अलग हम लोग टीम बनाएंगे। ठीक है, अंडर नाइनटीन में तो हम लोग क्लीन स्वीप चल ही रहा है, आप मालूम होगा अगर आप रेगुलर बेसिस पे मेरी टीम से खेल रहे हो तो। और आयरलैंड वेस्ट इंडीज़ का भी कल मैच है, तो कल तक का मैंने आपको शेड्यूल समझा दिया। तो चलो जल्दी से अब हम लोग चलते हैं स्टैट्स के ऊपर और वहाँ हम लोग डिस्कस कर लेते हैं किस प्लेयर को ट्राई करना है और किसे नहीं ट्राई करना है दोस्तों। तो यहाँ से जो वेलिंगटन ब्लेज वोमेन की टीम है ना भाई, हाँ चलो आ गया वेलिंगटन ब्लेज वोमेन की टीम। सबसे फर्स्टली मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमारे telegram से अभी तक नहीं जुड़े हो तो इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram का लिंक मैंने पिनअप कर रखा है और वहां से आपको डायरेक्टली जा करके जुड़ जाना है। कैसे जुड़ना है सारा कुछ हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, और यहाँ से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कोई पैसा आपका नहीं लगने वाला है, because अगर आप नहीं जुड़े हो तो यार बहुत सारे काफ़ी बंदे से आप पीछे हो, तो मैं बोलूँगा कि आप जल्दी से जा करके जुड़ जाना। अब यहाँ से बात करते हैं हम लोग वेलिंगटन ब्लेज वोमेन के टीम के प्लेइंग इलेवन के बारे में। इनका प्लेइंग इलेवन देखोगे तो हर बार की तरह तो वही रहता है, बट यहाँ पर एक जो प्लेयर खेलने वाली है ना यार, वो खेलने वाली है सोफी डिवाइन। नोटिस करके चलना, बहुत बड़ी नाम है और इस मैच को खेलने वाली हैं, खेलेंगी, आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेगी, मेरी टीम के तो कैप्टन रहने वाली हैं। क्यों मैं ऐसा करने वाला हूं सारा कुछ हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करते हुए चलेंगे। अगर देखोगे तो वेलिंगटन ब्लेज की टीम अभी तक सारा मैचेज विन करके ही आई है, इस लीग की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट टीम है और अच्छी खासी विन करती है।
इस टीम से आपको कैप्टन दिख जाएंगी Maddy Green, Amelia Kerr vice captain, ठीक है, विकेट कीपर दिख जाएंगे जेसिका एमसी फिडेन। तो थोड़ा देख करके चलना। और उसके बाद इनके प्लेयर का स्टैट्स अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। उससे पहले मैं बता दूं वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले कि अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लग रही है तो अभी तक आपने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से एक पहले लाइक कर दो, ठीक है। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करके जुड़ जाना मेरे YouTube channel से, telegram से तो आपको जुड़ना ही है। तो फर्स्टली चलो हम लोग डिस्कस करते हैं रेबिका बंस के बारे में। इनका देखो कुछ खास मुझे स्टैट्स लगा नहीं है, बट हाँ बंदी चलेगी तो देखो लो तीस बयालीस बत्तीस, मतलब चलेगी तो अच्छे खासा परफॉर्मेंस करती हुई दिखेगी, ऐसे कुछ ये करती नहीं है, ठीक है, अपने टीम में। उसके बाद बात करते हैं जेसिका एमसीफिडन, इनके बारे में सोचना ही नहीं है, ट्राई करना ही नहीं है, इनको सीधा ड्रॉप कर देना है आपको, ठीक है। एमलिया केर, जिन पे फोकस करना है वो जो अच्छे खासी परफॉर्मेंस करते हुए दिख जाएंगी उनको हम लोग ट्राई करके चलेंगे अपने स्टैट्स के बेसिस पे, अपने यार जो भी कहो यार अपना अलग माइंडसेट है, ठीक है। एमलिया केर के बारे में बात करेंगे तो देखो ये चार चार ओवर की बॉलिंग डालते हुए आपको दिख जाएंगी, प्लस आपको अच्छी खासी बैटिंग से भी स्कोर करती हुई दिख जाएंगे, आप देख सकते हो। तो कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइसेस रहेंगी grand league as well as small league दोनों के लिए। उसके बाद बात करते हैं मैडी ग्रीन के बारे में। मैडी ग्रीन का देखोगे तो देखो वनडे में अच्छी खासी स्कोर करती है, यहाँ से वनडे के ऊपर स्टैट्स है, नीचे टी ट्वेंटी का स्टैट्स है रिसेंट का, बट दो मैचेस से अच्छी खासी परफॉर्मेंस कर रही हैं दोस्तों। तो उस बेसिस पे अगर ट्राई करना चाहते हो तो इनको बिल्कुल ट्राई करके चल लेना, अच्छी खासी परफॉर्मेंस करते हुए आपको दिख जाएंगी। जॉर्जिया प्लीमर हैं, ओपनिंग करते हुए आपको दिखेंगे, बट इस मैच में आपको ओपनिंग करते हुए नहीं दिखने वाली है, तो इनके बारे में आप सोचना मत, ठीक है। उसके बाद आते हैं ली कैस्पर के बारे में। इनका देखोगे टी ट्वेंटी का स्टैट्स इनका अगर देखोगे ना दोस्तों तो साठ रन दो विकेट, और यहाँ से फिर देखोगे तो अट्ठाईस रन एक विकेट, पंद्रह रन तीन विकेट, एक रन दो विकेट, चौबीस रन दो विकेट, एक रन एक विकेट और एक रन एक विकेट। आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक में रहेंगे दोस्तों, बिल्कुल भी इनसे कंप्रोमाइज़ करके आपको नहीं चलना है, अपनी टीम में ट्राई करना है। थैमसी न्यूटन कुछ खास करते हुए आपको दिखेंगे नहीं, इनके बारे में सोचना नहीं है। उसके बाद कैटलिन किंग, इसी भी उसी तरह के प्लेयर है, इंपॉर्टेंट नहीं है, ग्रैंड लीग रोटेट करना, स्मॉल लीग के लिए कुछ खास नहीं है। नताशा कोडर स्क्वाड में है ही नहीं, मनिका सिंह भी स्क्वाड में नहीं है, बहुत बड़ी नाम है, जब वो खेलती हुई नहीं दिखेंगे, इनका सिलेक्शन परसेंट बहुत ज़्यादा हाई है ड्रिल पे, मैं आपको दिखाऊंगा अभी। डियाना डॉटी भी नहीं खेलने वाली हैं। उसके बाद जारा जेटली, इनका देखो हर मैच में आपको बंदी ये विकेट चटकाती हुई दिख जाएगी, बट लेकिन अब सोफी डिवाइन आई हैं तो इनका रोल अब क्या होने वाला है थोड़ा सा अब इशू रहने वाला है, तो थोड़ा सा फोकस करके हम लोग चलेंगे कि क्या इनको ट्राई करना है या नहीं। सोफी डिवाइन बहुत बड़ी नाम और इनके बारे में बोलने का जरूरत नहीं है, अभी डब्ल्यू बी बी एल खेल के आ रही हैं, उसमें क्या परफॉर्मेंस रहा है, इनका शानदार प्रदर्शन रहा है, तो इनके बारे में बोलने की जरूरत नहीं है, अच्छी खासी परफॉर्मेंस करते हुए आपको दिख जाने वाली हैं। जेस केर के बारे में अगर बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ से देखो ओडीडी के ऊपर स्टैट्स है और नीचे टी ट्वेंटी का स्टैट्स मैंने लिख रखा है। अच्छी खासी परफॉर्मेंस करती हुई दिखेंगी, और ज़्यादा आपको बैटिंग से नहीं बॉलिंग से ही ज़्यादा अच्छा खासी परफॉर्मेंस करती हुई दिखेंगे, तो आप इनको बिल्कुल ट्राई कर लेना। और ग्रैंड लीग में तो ट्राई करना ही है आपको, कैप्टन बेथ मुनी खेलने वाली है नहीं, तो इनके तरफ से सारे कुछ मैंने आपको प्लेयर के बारे में डिटेल से समझाने का प्रयास किया है Wellington blaze women का। अब जो नेक्स्ट टीम रहने वाली है ना दोस्तों, northern brave women, उनके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है।
तो चलो इनके बारे में डिस्कस करने से पहले बता देते हैं, लाइक वगैरह सारा कुछ कर दो यार अपने, ठीक है। बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, सिर्फ आप लोगों के लिए इतना सारा कुछ मैं कर रहा हूँ, और एक छोटा सा अगर आप लाइक नहीं करते हो तो बहुत बुरा लगता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं गिव अवे के बारे में, ठीक है। गिव अवे में क्या आपके लिए रहने वाला है? गिव अवे में ये रहने वाला है, हंड्रेड रुपीज़ का गिव अवे है आप लोग के लिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको क्या करना है कि बताना है कि सबसे ज़्यादा पॉइंट इस मैच में कौन देने वाला है, उसके बगल में पॉइंट लिख देना है उसका कि कितना वो पॉइंट देगी। हैशटैग SUJAYFANTASY लिखना है जो कि हमारा YouTube channel का नाम है, और उसके बाद वीडियो को लाइक किए रहना है, चैनल को सब्सक्राइब किए रहना है, तो ही आपको पैसा मिलने वाला है अगर आप विन भी कर जाते हो तो, ठीक है। ये सारे प्लेयर आपको खेलते हुए दिख जाएंगे northern brave women की तरफ से। इनका अगर स्क्वाड में देखोगे तो देखो बहुत सारे मैचेज इन्होंने हार रखे हैं, सिर्फ दो मैच इन्होंने विन कर रखे हैं। उसके बाद देखोगे तो सारा कुछ इन्होंने हार रखा है, तो उस बेसिस पे मैं बोलूँगा कि ज़्यादा हाईली रिकमेंडेशन दूंगा नहीं कि ट्राई करना। और इनके जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं कैटी एंडरसन, ये भी नहीं खेलने वाली हैं इस मैच में, तो ज़्यादा इनकी और टीम थोड़ी कमज़ोर हो जाती है दोस्तों। हॉली टॉप के बारे में कुछ खास मैं बोलूँगा नहीं, ग्रैंड लीग में रोटेट करना आप। नैन्सी पटेल आपके लिए बेस्ट पिक रहने वाली है, क्योंकि आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों अच्छी खासी करती हुई दिख जाएंगी और इंपॉर्टेंट चॉइस रहेंगी आपके लिए। सैम बेरी बॉल कुछ खास नहीं है रिकॉर्डिंग का। उसके बाद यहाँ से आ जाते हैं लूसी बॉचर। अगर इनका देखोगे तो बॉलिंग तो कुछ कर नहीं रही है, ग्रैंड लीग में रोटेट करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेंगे, स्मॉल लीग में ज़्यादा हाईली रिकमेंडेशन दूंगा नहीं। सी सैर्सफील्ड के बारे में अगर बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ से अगर इनका देखोगे स्क्वाड में तो कुछ इनका इंपॉर्टेंस उतना कुछ देख रहे हो, देखो चार ओवर तो डाल रही है ना बंदी, बट इसे विकेट नहीं मिल रहे हैं। और इस मैच में तो सामने वाली स्ट्रॉन्ग टीम है तो उसके विकेट गिरने के भी चांसेस बहुत ज़्यादा कम है, तो इनको ट्राई नहीं करेंगे हम लोग। इनकी तरफ से चार ही प्लेयर को रोटेट करके चलेंगे। कैले नाइट भी उसी तरह के प्लेयर हैं, ईमा ब्लेकर भी उसी तरह के प्लेयर हैं, कुछ खास प्लेयर मुझे लगी नहीं है। कैटलिन गरी हैं, हाँ इनको आपको ट्राई करना है because ये आपके लिए अच्छी खासी परफॉर्मेंस करती हुई दिखेंगी। देखो यहाँ से चौवालीस, अंठावन, उनतीस, चौंतीस, तैंतालीस, सिर्फ फर्स्ट मैच को छोड़कर हर मैच में बंदी परफॉर्मेंस दे रही है, बिल्कुल रोटेट करके चलना है। मिकाइला टेम्पलेंटन के बारे में बात करेंगे, एक आध ओवर का आपको बॉलिंग देखते हुए दिल मतलब देखते हुए डालती हुई दिख जाएंगी और यहाँ से आपको कुछ खास परफॉर्मेंस करती नहीं है दोस्तों, तो इनको भी हम लोग अभी के लिए ड्रॉप करके चलेंगे। ब्रूक हैलिडे जो कि ओपनिंग करेंगी प्लस आपको चार ओवर की कंप्लीट बॉलिंग डालेंगी, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट चॉइसेस में रहेंगी, बिल्कुल ट्राई करके आपको चल लेना है। उसके बाद इमेली रिचर्डसन दो मैच से तो इनका स्क्वाड में डिक्लेयर कर दिया गया था बट खेला ही नहीं जा रहा था इनको, और इस मैच को स्क्वाड में नाम ही नहीं तो आपको खेलने में दिखने ही नहीं आए। उसके बाद सिरिया नायडू के बारे में बात करेंगे तो ये भी आपको कुछ खास करते हुए दिखेंगे ही नहीं। यहाँ से ट्राई करना है आपको एल हिप्स को, जो कि आपके लिए ठीक ठाक चॉइसेस में रहेंगी। फर्स्ट बॉलिंग करेंगी तो ट्राई कर लेना, वैसे ज़्यादा हाईली रिकमेंडेशन दूंगा नहीं। तो मैंने आपको इनकी तरफ से सारा कुछ समझाने का प्रयास किया है। सारी ये सब बेंच के प्लेयर हैं, इनमें से कोई अगर खेलता है, हाँ एक दो को स्क्वाड में इनका नाम है यार टैस वैकलिन का, ठीक है, ये आपको खेलते हुए दिख जाएंगे तो मैं आपको शायद इन्फॉर्म कर दूंगा, बट ज़्यादा कुछ खास प्लेयर नहीं है, ग्रैंड लीग में रोटेट करना। तो यहाँ से सारा कुछ मैंने आपको एनालिसिस वाला पार्ट अब खत्म हो गया है। अब हम लोग चलेंगे dream11 की टीम के ऊपर और वहाँ चल के डिस्कस कर, यहाँ आकर अब हम लोग डिस्कस करेंगे dream11 की टीम। देखो दोस्तों अभी तक मैंने अभी टीम मैंने भी अभी क्रिएट नहीं किया है, आप ही के साथ साथ मैं टीम क्रिएट करता हुआ चलूँगा।
यहाँ से अगर किसी के बारे में बात करूँ स्मॉल लीग की टीम के लिए, ठीक है, अब हम लोग स्मॉल लीग की टीम क्रिएट करेंगे तो यहाँ से देख लो आपको क्या करना है। यहाँ से आपको दो प्लेयर खेलते हुए दिख जाएंगे, हॉली टॉप और जेसिका एमसी फेडेन। दोनों में से जिसको, जिसकी पहले बैटिंग आती है उनको आप ट्राई कर लेना। नॉर्दर्न ब्रेव की थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है टीम, तो मैं इनको नहीं लेकर के चलूँगा बिकॉज मुझे क्रेडिट इशू इस मैच में आने वाले हैं, तो आधा क्रेडिट मैं बचा लूँगा इनको लेने के बाद। उसके बाद बैटिंग सेक्शन पे आते हैं, तो मेरे लिए फर्स्ट पिक रहेंगे कैटलिन गैरी, सेकंड पिक में मैडी ग्रीन को लेकर के चलूँगा। कैटी पेडरसन तो एंडरसन खेलने वाली है नहीं, जॉर्जिया प्लीमर खेलेंगे भी तो ग्रैंडली में रोटेट करना, लूसी ब्रोचर को भी ग्रैंडली में रोटेट करना। यहाँ से नीचे कोई खास मुझे पिक, पिक लगा नहीं है तो आपको रेबिका बंस को लेना पड़ेगा, जो कि आपके लिए ठीक ठाक चॉइसेस में रहेंगी। अगर क्रेडिट इशू आएगा तो मैडी ग्रीन के प्लेस पे किसी और को सोच सकते हो इनके बारे में, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन पे। यहाँ जो रहने वाली है ना मेरे लिए Amelia Kerr, Leigh Kasperek, Brooke Halliday, और यहाँ से देखो सोफी डिवाइन का यार कितना सिलेक्ट, कितना परसेंट मात्र सिलेक्शन है, छः परसेंट के करीब, ठीक है, और इस बंदी को ही खेलने वाली है। बट देखो यहाँ पर यार सबको ऑलराउंडर सेक्शन में डाल दिया गया है, तो अब फिर क्या करेंगे हम लोग। यहाँ से मेरे लिए जेस केर भी इंपॉर्टेंट हैं, मेरे लिए नैन्सी पटेल भी इंपॉर्टेंट हैं, मेरे लिए सोफी डिवाइन भी इंपॉर्टेंट है, तो मैं किसे ड्रॉप करूँ, ठीक है। तो यहाँ से मैं अगर किसी को बोलूँगा तो आप जैस केर को अभी के लिए छोड़ सकते हो, नैन्सी पटेल को भी छोड़ सकते हो, बिकॉज सोफी डिवाइन आ चुकी हैं इस टीम में, तो अच्छी खासी परफॉर्मेंस करती हुई तो आपको दिखेंगी ही दिखेंगी। तो ली कैस्पर को वो आपको लेना ही लेना है। मैं अभी के लिए ये चार प्लेयर के साथ ज़्यादा जाना प्रीफर करूँगा और ये हम हमारी अभी के लिए टीम हो रही है। इन पे थोड़ा नोटिस करके चलना है, इन्हीं के प्लेयर के बारे में बोल रहा हूँ दोस्तों। अब जो एक प्लेयर मैं मिस करने वाला हूँ ना गाइज, वो मैं पहले आपको बता देता हूँ कि मैं कौन से प्लेयर को आपको मिस करता हुआ दिख जाऊँगा। मैं यहाँ से ली कैस्पर को मिस करता हुआ दिख जाऊँगा, ठीक है। पहले यहाँ हम लोग डिस्कस कर लेते हैं बॉलिंग सेक्शन पे। यहाँ आपको जारा जेटली देखती हुई जाएंगी, खेलती हुई दिख जाएंगी। मनिका सिंह तो खेलने वाली है नहीं, स्क्वाड में नाम ही नहीं है इनका। एल हिप्स को मैं ट्राई करके चलूंगा, श्रेया नायडू अच्छी खासी परफॉर्मेंस करती हुई आपको दिख जाएंगी। प्लस यहाँ से सीड सैसफील्ड है, ग्रैंडली रोटेट करना, डियाना डॉटी हो गई। उसके नीचे से कोई खास प्लेयर मुझे लगा नहीं दोस्तों, तो यहाँ से आपको एल हिप्स को ट्राई कर लेना है। और अब, अब आपके पास क्रेडिट इशू आना स्टार्ट हो गया भाई साहब। तो दोस्तों देखो यहाँ से आपके लिए अब क्रेडिट इशू आना स्टार्ट हो गया है। अब आपको देखो क्या करना है, यहाँ से यहाँ से आपको रेबिका बंस को ड्रॉप करना है और आठ क्रेडिट में ले लेना है आपको कैटलिन किंग को, बिकॉज आपको क्रेडिट मैनेज करने पड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ से मैंने अभी के लिए ये चारों प्लेयर का रखा है। अगर यहाँ से सोफी डिवाइन खेलती हुई नहीं दिखती है तो सीधा आप चेस्कर को ले लेना और फिर यहाँ से आप रेबिका बंस को ले लेना कैटलिन किंग के प्लेस पे। बट अभी के लिए मान के चल रहा हूँ कि सोफी डिवाइन खेलने वाली, क्योंकि स्क्वाड में नाम है यार और आपको खेलती हुई कंफर्म दिखने वाली है, ठीक है। तो इनको लेकर के चलेंगे। बॉलिंग सेक्शन पे एल हिप्स और श्रेया नायडू को मैं लेकर के चलने वाला हूँ, या फिर सी सर्सफील्ड को भी आप लेकर के चल सकते हो, जो कि आपको चार ओवर की कंप्लीट बॉलिंग डालते हुए दिख जाएगी। तो मैं अभी के लिए इनको ही लेकर के चलूँगा, ठीक है। तो यहाँ से अभी के लिए हमारी टीम हो गई है। अब देखो मैं जो एक प्लेयर का, जो दस प्लेयर का मैं टीम दूंगा ना, मैं ली कैस्पर को हटा करके ही टीम देने वाला हूँ। तो समझ जाना कि मैं किसे ट्राई कर रहा हूँ अपने टीम में, ठीक है। ये अभी के लिए हमारी टीम रहेगी। अभी के लिए मान के समझ लो कि अगर मैं एक प्लेयर नहीं दूंगा अपने telegram पे, तो आप समझ जाना वो कौन सी प्लेयर रहने वाली है, इस प्लेयर को रहने वाली है ली कैस्पर, ठीक है। तो अभी के लिए हम लोग टीम रखते हैं। उसके बाद बात करेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइसेस में। तो कैप्टन वाइस कैप्टन के चॉइसेस में जो रहने वाली है दोस्तों, वो आपके लिए रहने वाली हैं। देखो मैं कैप्टन अभी के लिए सोफी डिवाइन को ही करूंगा, अगर खेलती हैं तो मेरी कैप्टन यही रहेंगी। वाइस कैप्टन की सूची में अगर मैं बोलूँ तो आप एमेलिया केर को ट्राई कर लेना या फिर ब्रूक हैलीडे को भी ट्राई करके आप चल सकते हो, बट मैं वीसी एमेलिया केर को ही करूँगा because opening करेंगी, चार ओवर की कंप्लीट बॉलिंग डालेंगी तो मेरे यही रहेंगे। अगर मैं बोलूँ दोस्तों इन्वेस्टमेंट के बारे में कि आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना है इस मैच में, हंड्रेड रुपीज़ लगाते हो अगर किसी मैच में यार आप, तो इस मैच में आप नाइन्टी रुपीज़ लगा लेना, नाइन्टी परसेंट पैसा अपना इन्वेस्टमेंट का लगा लेना, तीन मेंबर वाले कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लेना और सारा कुछ अब यही हो गया। ठीक है दोस्तों, तो आपको गिव में पार्टिसिपेट भी कर लेना। तो चलो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए ट्रिक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखिए दोस्तों। जय हिंद।